वर्ण व्यवस्ता हिंदू धरम की एक गतिमान धार्मिक व्यवस्ता थी विदेशी शास्कों की एमानविय गुलामी के कारण वर्ण व्यवस्ता का मूल स्वरूप विक्रत हो गया ये बात निराधार नहीं है, बाली का हिंदू समाज विभाजित या खंडित नहीं है, वर्गी करत और व्यवस्थित है भारत में कोई केंद्री सत्ता या कोई एक किताब नहीं थी सो से जादा इस्मरतियां थी, उसमें विरोधी विचार भी मिलते हैं वर्णों के अंदर जातियां उची नीची होती रहती थी सास्त्रार्थ से निर्धारित हिंदू धर्म एक खुले स्थापत्ते का अनुसरन करता है हिंदू धर्म मूलते रिशी मुनियों से प्रचलित धर्म है रिशी अनेक थे, रिशी का कोई वर्ण नहीं था कोई जाति नहीं थी, वेदों के कहीं रिशी उस समाज से आये थे, जिने आज अन्तियज माना जाता है ब्राम्मन ग्रंतों के भी सभी रचयता ब्राम्मन नहीं थे एतरे ब्राम्मन के लेखक एतरे, कवश, एलूश या जबाल वर्ण व्यवस्ता से बाहर के लोग थे रामायन के लेखक निम्न जाती में जन्मे थे पुराणों के प्रनेता और प्रवक्ता ब्राम्मन नहीं थे विश्व का सबसे विशाल गरंत लिखने वाले भगवान व्यास निम्न जाती की कन्या की संतान थे उने की शिश्य परमपरा में रिशी उग्रशरवा और रोम हर्शन आदी सूत जाती के थे जो आज के इसाब से निम्न जाती है पुराणों को नेमी शारण्य में सूत जी के मुक से अठारे हजार रिशियों ने सुना था सूत कौन थे? सूत जाती का यग्य से अनिवारे संबंद रहा है ये वास्तुवेत्ता थे यग्य वेदिका के निर्मान के लिए नापने की डोरी या सूत्र हाथ में लिए रहते थे इसलिए नाम हो गया सूत्रधार यही सूत नाटक के भी सूत्रधार हो गये क्योंकि यग्य के समय वे ही अभिने द्वारा आख्यानों का प्रस्तूती करन करते थे नरत्य के लिए सूत को और गायन के लिए शैलूस को बुलाने का निर्देश है सूत महाभारत और रामायन का भी बंचन करते थे सूतों की बहुत प्रशिंसा है सूतों का सहयोग अनेक कारीगर और शिल्पी करते थे नाटक में काव्य संगीत नरत्य चित्रकला और मूर्तिकला का समावेश है इसलिए नाट्य सास्त्र सब कलाओं का रश सास्त्र है यग्य और उसके साथ नाट्य एक व्रहध आयोजन होता था इसमें सभी जातियां जूट जाती थी विभिन नरत्य शेलियां कथानकों से भरपूर रही है कथक का अर्थ है कथा का कथन यग्य और मंदिरों के विनाश ने कथक को कोठों पर और जातियों को निमनवस्था में पहुँचा दिया यग्य से लेकर मंदिर तक और जन्म से लेकर मृत्यू तक हर जाती एक दूसरे की पूरक रही है आज जैनेटी का नुसंधान ने सिद्ध कर दिया है कि भारत की निम्न और उच्च जातियां एक ही है मनुस्मृती ने शिल्पी के हाथ को पवित्र माना है यग्य तता मंदिर परियावरण के अभिन्य अंग पवित्र हातों वाले ये कारीगर और शिल्पी ही मूल जातियां थी जाती अथार्थ ग्याती जातियां दरसल ग्यातियां थी शिल्प कला और ज्यान की लेकिन इन में बहुत बदलाव और विक्रतियां आई है मुश्लिम शासकों के मंदिरों पर विनाशकारी प्रभाव ने और अंग्रेजो दुआरा उद्ध्योगों के विनाश ने जातियों को दली तवस्था में पहुँचा दिया कारीगरों के साथ दासों जैसा व्यवहार हुआ अत्याचारों से बचने के लिए बुनकरों ने अंगुठे काट लिए कारीगरों ने आत्म हत्याएं कर ली भूख से मर गए जाति व्यवस्ता में संगर्ष नहीं सहयोग था समाज का कोई कारिये एक दूसरे के बिना संपन्न नहीं हो सकता था जातियों का अपने आर्थिक व्यवसाय पर एक आदिकार था कुमारी घड़ा बना सकता था और कोई नहीं चरमकार ही जूते बना सकता था और कोई नहीं ये बात बहुत बड़ी है और उससे बड़ी ये बात है कि सब समाज में आत्मसंतुष्टी के साथ रहते थे एक जाती दूसरे के धंदे में गुसने की गिद्ध दृष्टी नहीं रखती थी आध्यात में ग्यान के सब अधिकारी थे चरमकार रेदास समाज में पूजनिय थे राजपूत मेरा के गुरु थे उनकी कठोती को गंगा के समान पवित्र माना गया है